प्रिय छात्रों नमस्कार। एनसीईआरटी गणित वर्ग छः में आपका स्वागत है। आज prashnavali 1.3 को हल करेंगे, जिसमें प्रश्न संख्या एक में है, व्यापक नियम का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से प्रत्येक के योगफल का सन्निकटित मान बताना है। ठीक है, यहाँ पे मेन क्वेश्चन का जो पॉइंट है, यहाँ पे जो है सन्निकटित मान है, इसका मतलब होता है किसी भी संख्या का नज़दीकी मान। ठीक है, तो चलिए इसे हम रफ पेज पे समझते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे। ठीक है, बहत्तर जो है किस संख्या का ये नज़दीक है, तो आप बोलेंगे किसका है ये, सत्तर का ये नज़दीक है। ठीक है, तो उसी तरह से एग्जाम्पल एक और लेते हैं इक्यावन। तो इक्यावन ये जो है किस संख्या का है, ये साठ का नज़दीक है या पचास का है, तो आप बोलेंगे जो जो है क्या है ये पचास का ही ज़्यादा नज़दीक है, तो आप बोलेंगे आंसर के रूप में क्या होगा, ये पचासी होगा। ठीक है, तो इसी तरह से क्वेश्चन को हल करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है सात सौ तीस प्लस नौ सौ अंठानवे। ठीक है, हमें यहाँ निकालना है सन्निकटित मान। ठीक है, तो सात सौ तीस का जो नज़दीकी मान होता है वो क्या होता है, तो यहाँ आप लिखेंगे बराबर के निशान लगाएंगे, तो ये जो है सात सौ का ये नज़दीक है प्लस नौ सौ अंठानवे, जो देख रहे हैं कि आप इसमें हज़ार में दो संख्या ये कम है, मतलब ये पूरा पूरी हज़ार के नज़दीक है। ठीक है, तो आप यहाँ क्या करेंगे हज़ार, और ये हज़ार हो गया नौ सौ अंठानवे के ये नज़दीक। ठीक है, तो इसे जोड़ देना है, जब इसे आप जोड़ेंगे तो कितना आएगा सत्रह सौ। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया राइट आंसर है। इसी तरह से प्रश्न संख्या बी को हल करेंगे। प्रश्न संख्या बी में है सात सौ छियानवे माइनस तीन सौ चौदह। ठीक है, तो प्रश्न संख्या बी में इस बार क्या गया है, माइनस का दिया गया क्वेश्चन। ठीक है, तो कोई बात नहीं, यहाँ माइनस का ही से हल करेंगे। ठीक है, तो यहाँ बी में है सात सौ छियानवे माइनस तीन सौ चौदह, तो सात सौ छियानवे किस संख्या का नज़दीक है, तो आप बोलेंगे ये आठ सौ का नज़दीक है। तो यहाँ क्या लिखेंगे आठ सौ, क्योंकि यहाँ पे जो है आठ सौ में पूरा पूरी संख्या चार ही कम रहा है, तो ये सन्निकट मान कितना हो जाएगा, ये आठ सौ का हो जाएगा। माइनस ये कितना का हो जाएगा, तो ये लगभग तीन सौ है ना, पूरा पूरी दिख रहा है, देखिए ये जो है तीन सौ का ही नज़दीक है, तो आप यहाँ तीन सौ ही लिखेंगे सन्निकट मान में। ठीक है, उसी तरह से यहाँ घटाना है, तो आठ सौ में हम तीन सौ घटाएंगे, दो जीरो दो जीरो से क्या करेंगे दो जीरो, और ये आठ में तीन घटाएंगे कितना बचेगा ये पाँच। तो इस तरह से ये पाँच सौ जो है इसका राइट आंसर है। इसी तरह से प्रश्न संख्या सी को समझेंगे। प्रश्न संख्या सी में है बारह हज़ार नौ सौ चार प्लस अट्ठाईस सौ अट्ठासी। ठीक है, इसका भी हमें क्या करना है, सन्निकटित मान ही ज्ञात करना है, तो चलिए इसे ज्ञात करते हैं। बारह हज़ार नौ सौ चार का जो नज़दीकी मान हो गया लगभग ये तेरह हज़ार का है ना, तो यहाँ लिखेंगे तेरह हज़ार। ठीक है, उसके बाद प्लस का निशान लगाएंगे, यहाँ पे कितना है? अट्ठाईस सौ अट्ठासी। तो ये कितना का है? लगभग तीन हज़ार का नज़दीक है, है ना। तो यहाँ क्या लिखेंगे? तीन हज़ार। जब इसे जोड़ेंगे, ठीक है, तो जोड़ने के बाद क्या आएगा? जोड़िए, तीन जीरो से तीन जीरो लिख देते हैं। इसके बाद तीन और तीन कितना होगा? ये छः और एक तो एक ही होगा। तो ये लगभग कितना है? पूरा पूरी आंसर आ गया इसका सोलह हज़ार है। ये अभी क्या हो गया? आंसर हो गया, ठीक है। इसी तरह से प्रश्न संख्या डी को भी हल करेंगे। प्रश्न संख्या डी में है अट्ठाईस हज़ार दो सौ बानवे, ठीक है, माइनस इक्कीस हज़ार चार सौ छियानवे। तो यहाँ भी हमें उसी तरह से बनाना है जिस तरह से ए बी सी को हल किए हैं, ठीक है। तो यहाँ चलिए अट्ठाईस हज़ार नौ दो सौ कितना है? बानवे है, ठीक है। तो ये लगभग कितना का नज़दीक है? तो ये हो जाएगा, बराबर का निशान लगाएंगे और यहाँ अट्ठाईस हज़ार, ठीक है, माइनस इक्कीस हज़ार चार सौ छियानवे। ये जो नज़दीकी है वो संख्या क्या है? इक्कीस हज़ार है, ठीक है, देख सकते हैं। क्योंकि इसके आगे अगर कीजिएगा तो ये हो जाएगा बाईस हज़ार, है ना। तो देख रहे हैं ये जो है चार सौ छियानवे ही है, मतलब ये पाँच से अभी ये क्या है? नीचे है। अगर ये पहले पाँच से है तो ये लगभग इक्कीस हज़ार से ही होगा नज़दीकी मान। अगर ये पाँच से प्लस रहता तो ये कितना हो जाता? ये बाईस हज़ार हो जाता, ठीक है। तो आप अट्ठाईस हज़ार में इक्कीस हज़ार को घटाना है। तो चलिए तीन जीरो से तीन जीरो को पहले लिख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद घटाना है हमें क्या? आठ में एक घटाना है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? सात, ठीक है, और दो जीरो से दो जीरो समाप्त हो गया। तो कहाँ कितना आंसर आएगा? सात हज़ार जो है ये हमारा राइट आंसर होगा। प्रश्न संख्या दो में है, निम्न सवालों में प्रत्येक में एक मोटे तौर पर आकलन और एक निकटतम आकलन दस तक सन्निकटन देना है, ठीक है। तो इसे ज्ञात करना है। तो यहाँ प्रश्न संख्या ए में चार सौ उनचालीस प्लस तीन सौ चौंतीस प्लस चार हज़ार तीन सौ सत्रह, और इन सभी का क्या करना है? दस तक का सन्निकटन मान देना है, ठीक है। तो यहाँ चार सौ उनचालीस, तो ये देखिए उनचालीस जो है किस संख्या के ये नज़दीक है। तो यहाँ पकड़ने के लिए सबसे आसान तरीका क्या है कि ये देखिए नौ जो यहाँ पे है ये क्या है? पाँच से अधिक है, मतलब ये चालीस के पास है, है ना। तो आप यहाँ लिखेंगे चार सौ चालीस प्लस उसके बाद तीन सौ चौंतीस, ये पाँच से नीचे है, मतलब ये कितना के पास है? तीन सौ तीस के पास है। तो यहाँ लिखेंगे तीन सौ तीस प्लस चार हज़ार तीन सौ सत्रह, ये भी पाँच से अधिक है, मतलब ये सत्रह जो है ये बीस के पास है, है ना। तो यहाँ लिखेंगे कितना? चार हज़ार तीन सौ बीस, ठीक है। और ये तीनों को क्या करेंगे? आपस में सबको जोड़ देंगे। तो चलिए इसे जोड़ लेते हैं। जीरो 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 क्या हो जाएगा? जीरो दो तीन और ये चार कितना हो जाएगा? तो सात और दो नौ, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा आपका नौ।
उसके बाद तीन तीन छः छः और चार दस, तो ये कितना हो जाएगा दस का जीरो हासिल एक बच गया। ये चार संख्या में चार लास्ट बचा हुआ है और इन सभी में तीन तीन का था तो ये तो समाप्त हो गया, बस चार है और एक हासिल, कितना हो जाएगा पाँच। तो ये हो गया आपका राइट आंसर, यानी कि पाँच हज़ार नब्बे। इसे आप चाहें तो दूसरा विधि से भी बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है पाँच हज़ार नब्बे, मतलब ये किस संख्या के ये ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। तो इसे आप क्या करेंगे, सेकेंड रूल से आप इस तरह से भी बना सकते हैं। यहाँ लिखेंगे सेकेंड रूल, ठीक है। इसी क्वेश्चन को आप लिखेंगे क्या, चार सौ उनचालीस है, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ, ये संख्या जो है चार सौ के ज़्यादा नज़दीक है, तो यहाँ आप चार सौ लिखेंगे प्लस तीन सौ चौंतीस, ये जो है कितना के नज़दीक है, तो ये बोलेंगे आप तीन सौ का, प्लस चार हज़ार तीन सौ सत्रह, ये जो है कितना का है, ये तीन सौ का नज़दीक है, है ना। तो यहाँ लिखेंगे चार हज़ार तीन सौ और ये सभी को आपस में क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो चलिए दो जीरो दो जीरो दो जीरो क्या हो जाएगा, ये दो जीरो हो जाएगा, तीन और तीन छः, छः और ये चार दस, हासिल एक हो जाएगा और लास्ट का चार है और बाकी कितना ये पाँच, ठीक है। तो एक आंसर ये भी है और एक आंसर ये भी है। आपको अगर जो समझ में ज़्यादा आता है तो आप उनसे बना सकते हैं, आंसर सही होगा, ठीक है। तो चलिए प्रश्न संख्या बी को करते हैं। प्रश्न संख्या बी में कितना, एक लाख आठ हज़ार सात सौ चौंतीस और यहाँ है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे। अब यहाँ भी हमें क्या करना है, सन्निकटन मान दस तक का ही ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं लास्ट में कितना है, ये पाँच से जो है ये कम है, ठीक है। मतलब ये किसके नज़दीक है, तो ये तीस का नज़दीक है, है ना। तो यहाँ आप लिखेंगे दस सतासी और ये किसका नज़दीक है, तीस का। तो यहाँ आप क्या लिखेंगे, तीस माइनस सैंतालीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे को आप किस तरह से लिखेंगे, तो ये जो देख रहे हैं आप नौ से क्या है, अधिक है, तो मतलब इसमें एक अगर और जुड़ जाता है तो ये छः सौ पूरा पूरी हो जाता है, मतलब ये छः सौ का ये करीब है, है ना। तो यहाँ आप लिखेंगे सैंतालीस, थोड़ा पेन नहीं चल रहा है, सैंतालीस और ये इसमें जब एक का नज़दीक करेंगे तो कितना हो जाएगा ये छः सौ। तो यहाँ क्या करेंगे, छः सौ ऐड कर देंगे, ठीक है। तो बताइए यहाँ पे माइनस का है तो क्या करना है, इसे माइनस कर देना है। चलिए तो इसे क्या करना है, घटा लेते हैं, या इसे आप लिख कर भी घटा सकते हैं। जीरो आठ सात तीन जीरो, ये माइनस में लिखेंगे डबल जीरो, फिर लिखेंगे छः सात और ये आपका कितना हो जाएगा चार, ठीक है।
इसे क्या करना है, घटा देना है। तो जीरो तीन एक एक, ये कितना बचेगा, छः। दस में चार घटेगा तो कितना, छः, यानी कि इकसठ, इकसठ हज़ार एक सौ तीस। तो आप यहाँ इकसठ हज़ार कितना है, एक सौ तीस लिख सकते हैं। ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रश्न बी को भी हल कर लिए। और चलिए प्रश्न संख्या सी को अब करते हैं। प्रश्न संख्या सी में है आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस माइनस चार सौ इक्यानवे। चलिए इसका भी क्या करना है, सन्निकटन ही मान ज्ञात करना है। तो चलिए इसे ज्ञात करते हैं। यहाँ क्या है, जो पाँच दिख रही पाँच बराबर मान है, मतलब ये आप कह सकते हैं ये जो है तीस के ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। तो यहाँ आप लिख सकते हैं तिरासी तीस माइनस चार सौ इक्यानवे जो है ये इक्यानवे, मतलब ये जो है नब्बे के पास है। अगर आप इसे सौ करना चाहते हैं तो ये नौ अधिक होना पड़ेगा, इसलिए आप इसे चार सौ नब्बे ही रखिए, ठीक है। जो ये चार सौ नब्बे के ज़्यादा ये करीब है। अब इसे क्या करना है, घटाना है। तो घटाएंगे, जीरो से जीरो घटाएंगे तो ये जीरो ही बचेगा। उसके बाद इसको एक कैरी देगा यानी कि पैचा देगा, तो पैचा तेरह में नौ घट जाएगा, कितना बचेगा ये चार, ठीक है। और इस बचेगा ये दो, तो बारह में चार गया, ठीक है, कितना बचेगा आठ। उसके बाद ये बच गया सात, तो ये सात हो गया, ठीक है। तो एक आंसर ये हो गया। या आप इसे सेकेंड नियम से, अगर इस नियम से बनाना चाहते हैं तो आपका आंसर आएगा, तो ठीक है। इसी तरह से आप सभी क्वेश्चन में बना सकते हैं, ठीक है। या यहाँ अगर आप चाहते हैं कि दूसरा नियम से बनाएं, सेकेंड नियम से, तो आप यहाँ यह लिखेंगे। उसके बाद देखेंगे ये आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस जो है ये कितना, किस संख्या का नज़दीक है, तो आप बोलेंगे ये तीन सौ का नज़दीक है। तो यहाँ आपका हो जाएगा आठ हज़ार तीन सौ, चूँकि ये क्या है तीन सौ का ये ज़्यादा नज़दीक है, माइनस है तो माइनस चार सौ नब्बे, और इसमें दस और ऐड किया जाए तो ये पाँच सौ हो जाएगा, मतलब ये पाँच सौ का ये ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। तो यहाँ आप क्या लिखेंगे पाँच सौ। अब इसे घटा देना है, तो चलिए इसे घटा लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर करते हैं। तो दो जीरो से दो जीरो घटेगा तो दो जीरो, ठीक है। अब यहाँ एक पैचा देगा, तेरह में पाँच जाएगा, कितना बचेगा, तो आप यहाँ बोलेंगे आठ, ये कितना बच जाएगा सात। तो एक आंसर ये भी हो गया और ये भी हो गया, ठीक है। तो आप दो नियम में कौन भी जो भी बनाना चाहते हैं वो दोनों ही ठीक है। इसमें दो आंसर हो गया है सभी में। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर डी में भी दो तो आएगा आंसर आएगा, ठीक है। तो चलिए प्रश्न संख्या डी को भी हल करते हैं। प्रश्न संख्या डी में है, ठीक है, देख लीजिए अड़तालीस लाख नौ सॉरी यहाँ पे है प्रश्न में चार लाख नब्बासी हज़ार तीन सौ अड़तालीस माइनस यहाँ हो जाएगा अड़तालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ, ठीक है। तो इसे भी क्या करना है, सन्निकट मान ज्ञात करना है। तो चलिए इसे ज्ञात करते हैं। यहाँ देख रहे हैं आप पाँच से संख्या क्या है, ये अधिक हो जाएगा, मतलब है तो ये किस संख्या का नज़दीक है, तो ये आप बोलेंगे हाँ पचास का ये नज़दीक है। तो इन सभी को क्या करेंगे, लिख लेंगे। तो अड़तालीस तिरानवे और ये आपका कितना नज़दीक हो गया है, पचास का है ना, तो यहाँ लिखेंगे पचास माइनस यहाँ पे हो जाएगा आपका ये पाँच से क्या बराबर है, मतलब ये क्या हो गया है, सत्तर के पास है। तो इसे भी उसी तरह से लिखेंगे छत्तीस, यानी कि ये पचास के पास कितना, सत्तर के पास सॉरी, तो यहाँ क्या लिखेंगे सत्तर। अब इसे क्या करना है, घटा लेना है। तो चलिए इसे घटाते हैं। घटाने के बाद जो आंसर आएगा आप इसे घटा लीजिए, ये हो गया। तो इस तरह से ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो आशा है कि आप क्वेश्चन एक और दो अच्छी तरीके से समझ चुके होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक, कमेंट तथा चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। धन्यवाद।